हेलो फ्रेंड, Kashi ki Arpna ब्लॉग में आपका स्वागत है। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और हम भी बहुत ही अच्छे हैं। मेरी तबीयत भी पहले से बहुत ही अच्छी हो गई है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सुबह हो गई है, दिन है बुधवार। तो सुबह अपना जो भी घर की साफ़ सफाई जैसे रोज़ करते हैं डेली रूटीन में वैसे ही कर रहे थे। तो यहाँ पर झाड़ू पोछा सब मेरा लग चुका था और फिर उसके बाद ये जो टेबल है, टेबल पोंछ रहे थे, सेंटर टेबल पोंछ रहे थे और जो घर में थोड़ा बहुत पोंछना रहता है, टीवी है, टीवी पोंछते हैं, सारा चीज़ पोंछना झाड़ना ये सब करते हैं। एक साइड में चाय पीते हैं, चाय चढ़ा लिए थे, नहाए धोए और आ गए भगवान जी का पूजा करने के लिए। तो पूजा करते समय हफ्ते में एक बार जितने भी भगवान जी के वस्त्र हैं और जो बिछाने वाला आसन है वो हफ्ते में एक बार हम पूरा चेंज करते हैं। चुंदरी वगैरह जो भी माता लोग को ओढ़ाए रहते हैं वो चुंदरी चेंज करते हैं और धुलते हैं। तो ये हफ्ते में एक बार ज़रूर हम चेंज करते हैं। ये माँ को जो चुंदरी ओढ़ाए हैं वो चुंदरी है। और वैसे लड्डू गोपाल और श्री गणेश जी लक्ष्मी माँ को तो डेली स्नान कराते हैं और उनका वस्त्र बदलते हैं और वस्त्र को धुलते हैं। तो यहाँ पूजा पाठ मेरी हो गई और आ गए अपने प्यारे से रसोई में। तो मेरी रसोई आप देख रहे होंगे कि कितनी साफ़ और क्लीन लग रही है। जी हाँ, इसको रात में भी पूरा क्लीन करके सोते हैं और उठने के बाद जब चाय वगैरह कभी हम बनाते, कभी मेरे हस्बैंड बनाते हैं, थोड़ा बहुत जो गंदा हो जाता है फिर सुबह भी एक बार क्लीन कर देते हैं। तो यहाँ पर आलू रख लिए थे, सब्जी वब्जी की भी तैयारी चल रही थी साथ में। तो अब ये आपको कल रात का इतना सही है जो ब्लॉग है ये कल रात का है। तो रात में ये चने का दाल, चावल और उड़द के दाल को हमने भिंगा दिया था। तो ये वाला आप देख सकते हैं। यहाँ पर एक मग लिए हैं, एक मग भर के चावल ले लिए और उसी मग का आधा मग चने का दाल ले लिए हैं। ये देख सकते हैं आप, आधा मग यानी कि मेज़रमेंट आप ध्यान से देखिएगा। और फिर उसके बाद उसी मग से बिल्कुल हाफ थर्ड थर्ड पार्ट में ले लिए हैं धुला हुआ उड़द का दाल, यानी वन थर्ड। तो एक डिब्बा भर के जो है मग उसमें लिए हैं चावल, आधा मग लिए हैं चने का दाल और तीसरा भाग लिए हैं धुला हुआ उड़द का दाल। तो ये कल रात में ही इन तीनों को अच्छे से ले लिए थे, बढ़िया सा पानी से दो बार, तीन बार धुल लिए ताकि उसके ऊपर जो भी पाउडर हो वो निकल जाए और उसको फिर कमरे में ही रख लिए थे ताकि एसी चलता है तो ये महके ना, ख़राब ना हो, गर्मी बहुत ज़्यादा है तो उसी रूम में अपने जहाँ सोते हैं उसी रूम में इसको रख लिए, फ्रिज में नहीं रखे थे। फिर ये अच्छे से फूल चुका, हो गई सुबह, यानी ये आज का आप ब्लॉग देख रहे हैं। तो इसमें डाल दिए थे हरा लहसुन, आठ दस कली हरे लहसुन की, हरी मिर्च डाल दिए थे। अदरक आपको मानो तो डालिए, नहीं स्किप कर सकते हैं और इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट बना सकते हैं। आप बना दीजिए, जब फाइन पेस्ट बनाएँगे तो ही ये डोसा गजब का टेस्टी लगता है और ये आप देख सकते हैं, ऐसा ही ये होना चाहिए कंसिस्टेंसी इसका। और अब बनाने लगे हैं डोसा। तो जब ये आप डोसा खा लेंगे ना तो जो हम लोग वो डेली वाला डोसा खाते हैं वो आप बिल्कुल भूल जाएँगे, क्योंकि इसमें लहसुन का स्वाद जो आता है, हरी मिर्च का जो टेस्ट आता है, नमक डाले, नमक डाल के घोल लिए और कुछ भी नहीं डाले तो इसको बस डोसे के शेप में आप बना लीजिए। इसमें आलू डालना हो तो आलू फ्राई करके डाल सकते हैं, नारियल की चटनी से खा सकते हैं, नारियल की चटनी नहीं है तो आप अचार से खा लीजिए, चाय से खा लीजिए। हम गृहिणी तो ऐसे ही होते हैं भाई, कुछ भी घर में है तो उसका कुछ ना कुछ तो बना ही लेते हैं। तो हम गृहिणियों का यही काम है कि भाई टेस्टी भी हो, नाश्ता भी बन के रेडी हो जाए और सबको पसंद भी आ जाए। तो नारियल की चटनी नहीं बनाए थे, मेरे पास मिक्स अचार था जो सासू माँ मेरी भेजी थी कटहल का अचार, तो उस अचार से ये बहुत ही गजब टेस्ट लग रहा था। तो आप देख सकते हैं कितना क्रंची और कुरकुरा बना है। तो इसमें आप प्याज भी डाल सकते हैं, धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं, वो आपके टेस्ट के ऊपर है। तो इस तरीके का डोसा जब आप बना लेंगे तो सारे डोसे को भूल जाएँगे। गजब का टेस्टी ये डोसा बन के रेडी हो गया। इसको आप डोसा भी बोल सकते हैं, चीला भी बोल सकते हैं, हम लोग उल्टा बोलते हैं, आप उल्टा भी बोल सकते हैं। तो आप लोग बहुत से लोग ये बनाते भी होंगे, जो नहीं बनाते वो प्लीज़ जाके इसको ट्राई करिएगा। वाकई में गजब का टेस्टी लगता है। ये नुकसान भी नहीं करता क्योंकि इसमें जो उड़द का दाल है ना बहुत कम पड़ता है, तो चने का दाल और चावल, तो ये हेल्दी भी होता है, टेस्टी भी होता है और सबको मेरे यहाँ पसंद आता है। तो हम ये अक्सर बनाते हैं नाश्ते में। तो बन के रेडी हो गया, सब लोग नाश्ता कर लिए हैं और एक साइड में बन गई है गर्मा गर्म चाय। तो चाय में अब अदरक नहीं डाल रहे हैं क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा है, लेकिन कितनी भी गर्मी हो तो काली मिर्च की चाय मेरी ज़रूर बनती है। बिना काली मिर्च की चाय के हमें टेस्ट नहीं आता चाय में, तो यहाँ काली मिर्च डाले और टेस्टी टेस्टी चाय भी बन के रेडी हो गई। तो ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता तैयार हो गया था, सब लोग खाए और बहुत ही तारीफ़ किए। अब बनाने लगे थे खाना, तो खाने में पनीर की सब्ज़ी बनानी थी, तो करेला था, करेले की सब्ज़ी बनानी थी। करेला कट कर चुके थे, यहाँ सरसों के तेल में डाल दिए थे थोड़ा सा प्याज, हरी मिर्च, लाल मिर्च, जीरा का तड़का लगाए और थोड़ा सा प्याज को फ्राई कर लिए। फिर इसमें डाल दिए हम करेला। तो करेले को क्या करते हैं, थोड़ा सा छील लेते हैं और काट लेते हैं, फिर धुल के बनाते हैं। नमक डाल दिए और उसमें थोड़ा सा रेड चिली पाउडर और अमचूर डाल देते हैं करेले में। यहाँ पर पनीर की सब्ज़ी की तैयारी हो रही है तो पनीर की सब्ज़ी को जो जितना भी इसमें हमारा, हमारे पास अदरक, हरी मिर्च, लहसुन और प्याज था ना, उसको पहले हल्का सा फ्राई कर लिए, पेस्ट बना लिए और पेस्ट बनाने के बाद कलर आप देख सकते हैं कि कितना प्यारा कलर निकल के आता है। तो ये है मेरी पनीर की सब्ज़ी। तो यहाँ पनीर की सब्ज़ी भी रेडी हो रही है। पनीर की सब्ज़ी की रेसिपी बहुत बार हमने आप लोगों से शेयर किया है, इसलिए पूरी रेसिपी आप लोग से नहीं शेयर की है। थोड़ी सी हल्दी डाल देते हैं इसमें। तो वही है मेजर, जितना भी हम लोग जो मसाला डालते हैं वही मसाला है। अदरक, मिर्चा, लहसुन, प्याज, इसका पेस्ट बना लिए फ्राई करने के बाद और फिर इसमें धनिया पाउडर, गरम मसाला, रेड चिली पाउडर, हल्दी और मलाई तो ज़रूर डालें। मलाई और मक्खन से पनीर की सब्ज़ी का टेस्ट दुगना चौगुना बढ़ जाता है। फिर लास्ट में डालते हैं गरम मसाला, थोड़ा सा पानी, क्योंकि दाल चावल से खाना है तो ज़्यादा पानी इसमें अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ डाल दिए थोड़ा सा पानी और पनीर को फ्राई नहीं किए थे, पानी थोड़ा सा पक जाएगा, नमक डाल देते हैं इसमें थोड़ा सा। नमक डालने के बाद इसको फिर धीमी आंच पे छोड़ देते हैं, फिर पनीर ऐड कर देंगे और बन के बहुत ही टेस्टी पनीर की सब्ज़ी रेडी हो गई। इसमें थोड़ा सा डाल देंगे चीनी।
ले आ दो हर्षित।
तो जब भी हम नमकीन चीज़ कुछ बनाते हैं तो उसमें थोड़ा सा आप चीनी ऐड करें और अगर मीठा चीज़ बनाते हैं तो थोड़ा सा नमक उसमें ऐड करें। तो इससे आप देखिए ना कि जो बैलेंस बनता है सब्ज़ी का और टेस्ट जो आता है निकल के गजब का स्वाद आता है। तो यहाँ पर बन गई पनीर की सब्ज़ी, करेले की सब्ज़ी। तो ये मेरा था आज दोपहर का खाना। आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। हरी धनिया नहीं थी मेरे पास तो इसमें कसूरी मेथी डाल देंगे। तो कसूरी मेथी को हाथों से क्रश किए और इसमें ऐड कर दिए। तो पूरी सब्ज़ी जो भी हम पनीर की बनाए इसमें ढके कुछ भी नहीं, ढक के नहीं बनाए हैं। पूरी सब्ज़ी बस खोल के बीच बीच में आँच धीमी करते हैं, तेज़ करते हैं, ऐसे ही बनाते हैं, इसमें ढकने की कुछ ज़रूरत ही नहीं है। तो यहाँ बन के बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी पनीर की तैयार हो गई। तो गर्मा गर्म खाना तैयार है। आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। करेले की सब्ज़ी, सलाद है, दही है, पनीर की सब्ज़ी है, दाल चावल रोटी। तो ये था आज दोपहर का खाना। ब्लॉग को करते एंड दोस्तों, मिलते हैं नए ब्लॉग में। मेरे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर आप लोगों से मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। मेरा ब्लॉग आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताइएगा कमेंट में, और आप लोग कैसे कौन कौन सी रेसिपी पनीर की कैसे बनाते हैं वो भी शेयर करिएगा। मिलते हैं दोस्तों, नमस्कार।